एक से दस अगस्त तक हम पंजाब से शुरू करके दिल्ली तक यह मार्च निकालेंगे और देश के तमाम इलाकों से साथ ही उस मार्च के अंदर आखे चुड़ेंगे पुझे बहुत खुशी है कि यहां राजस्थान में आज स्वराज संबाद आयो जिन किया गया है देश का सोलुमा राज्ज है और यह बीसवा संबाद आयो जिन किया जा रहा है दो महीने के भीतर निया राजस्थान में आज किसान की दशा बेहत शोच नहीं है मौसम की मार, सरकार की मार और उपर से भूमिया दिखर्ण की दल्वार इन सब को जेल रहा है राजस्थान की किसान के संघर्ष में हम उनके साथ नवलगर के किसानों का जो संघर्ष है अपनी भूमिय को बचाने का उस संघर्ष में स्वाराज अभियान उसके साथ है और आज इस स्वराज संबाद के बाद हमारे साथ ही राजस्थान के कोने कोने में जाके किसानों से बात करेंगे उन्हें जोडेंगे और दस अगस्त को संसत के सामने देश की माठी हम लेके जाएंगे ताकि इस देश के राज करने वालों को माठी का मोल पता लगे ताकि वो इसका सम्मान करना सीखने इस आंदोलन में हमारी तीन प्रहुत मांगे पहली भूमी अधिक्रहन जो बिल है इसे दरसल जजानन जी ने कहा भूमी हड़को बिल कहना चाहिए ये भूमी हड़को बिल वापिस होना चाहिए दूसरा किसान की नियूनतम आमदनी को सुनिश्चित करने के लिए किसान की आमदनी का गारंटी देने बाला कानून बनना चाहिए और तीसरा, किसान को जो मौसम की पुद्रत की मार होती है, फसल को जब भी जो नुकसान होता है, उसका सब किसानों को मुआज़ा मिलना चाहिए, परियाप्त मुआज़ा मिलना चाहिए, समय से मिलना चाहिए, बिना परिष्टा चाहिए मिलना चाहिए, इन तीनों मांगों को आप लेके हम देश बन में आपो रचला रखें और इसके शुरुआत राजस्थान में आपने करें